असनाम अलेकॉम वेर्ड हैपी लॉफली मॉर्णिंग यह स्टूडेंट्स हाव यू ओल कैसे हैं आप सब जनाप खेरियर से हैं ठीक टाक है यू अला फाइड वेरी नाइस अच्छा जनाप प्यारे बच्चों यह बताइए कि हमाएं पास वीक में कितने डेस होते हैं 7 आपको पता हैं उन तमाम देज में सबसे स्पेशल डे हमाले कौन सा होता है Friday as a Muslim Friday हमारे लिए बहुत बड़ी blessings और ब्लेसिंग अलाथ अला की तरफ से ठीक है जल्दी जल्दी आपको विस्तिक से दूआत उठाय करें आउजु बिल्लाहि में शेत्वानिर रधीम बिस्मिल्लाहि वहमयानि वहीम इसके बाद रभी सितनी इल्मा रभी सितनी इल्मा एं मेरे रभ मेरे इल्मे साफ़ा फर्मा ओ लॉर्ड इंक्रीज माई नौलेट आमीन इस तरीके से हमें अल्ला ताला से दुआये मांगनी चाहिए Friday को Friday को अल्ला ताला हम सब की दुआये कुबूर करते हैं ठीके तो अब आप लोग Friday कोई भी अच्छी सी दुआ मांग लिया करें ठीके अल्ला ताला आपको जरूर देंगे चलें अब हम ऐसा करते हैं अपनी बुक की तरफ चलते हैं ठीके चल देशे आप लोग बुक्स ओपन कीजिए Very good Now open page number 52 Very nice सबसे पहले हम क्या करेंगे भई ठीक डालेंगे Very good अब हमारे पास यहाँ पर क्या है आइकन से जर आ रहे हैं अच्छा जी अब यह आइकन्स में क्या है भई फिंकर है जो read कर ले है तो हमें भी read करना है और यह cat है और यह कहती है जल्दी से क्यों याउन्स उठाइए अच्छी से coloring स्टार्ट कर दीजिए तो हमें color करना है ठीके अच्छा जी अब यह देखें यहाँ पर मुझे कुछ object नजर आ रहे है यह मुझे एक basket नजर आ रही है और यह basket full of apples है ठीके इसमें बहुत सारे apples है पूरी भरी होई basket है तो जब यह basket पूरी full होती है तो हम इसे कहते हैं full क्या है full इसमें तो कुछ और रखने की चीज कुछ और चीज रखने की गुझाईश ही नहीं है तो हम इसे कहेंगे full full very good अच्छा जनाब अब यह basket नजर आ रही है अब यहाँ पर देखें कुछ apples काम हो गए है यानि कि अब यह half है क्या है half है यह basket अब आधी भरी हुई है तो हम इसे कहेंगे half क्या कहेंगे half half जब पूरी भरी हुई होती है मैं अच्छे कहते है full जब आधी भरी हुई होती है मैं कहते है half very good अच्छा जी यह एक और basket मुझे नजर आ रही है मगर इस basket में तो कुछ भी नहीं है Isn't it There is nothing in this basket तो अब हम क्या कहेंगे empty क्या कहेंगे empty क्या कहेंगे empty जब पूरी भरी होई होती है हम कहते है full जब आधी भरी होहई होती है हम कहते है half और फिर जब खाली होती है हम कहते है empty तो कोई भी bottle कोई भी बासकेट अगर आपको खाली नजर आती है तो हम उसे क्या कहेंगे empty क्या कहेंगे empty very good अजसी तहीं किसे यह देखिए यहां पर एक circle बना हुआ है और यह पूरा circle बना हुआ है isn't it पूरा circle बना हुआ है अच्छा जी इस circle की हम example लेते हैं रोटी ठीक है आपने रोटी देखिए आपकी मामा बनाती है पूरी राउंड होती है isn't it हम तो हम उसे क्या कहते हैं full क्या कहेंगे full अच्छा अब यह क्या है यह circle half हो गया है जब हम रोटी को बीच में से तोड़ते हैं तो क्या हो जाता है वो half हो जाती है isn't it तो हिस्तों में divide हो जाती है यानि के half हो जाती है तो इसी तरीके से यह देखिए यह एक रोटी है और इसको हमने तोड़ लिया है बीच में से तो अब यह half हो गई है full half very good और यह क्या है यह चोटा टुकडा है जब half रोटी होती है हमाय पास हम उसको again half करते है थीक है उसको again एक हिस्से को उसको half को जब हम दो हिस्सों में divide करते है तो वो क्या कहलाता है quarter क्या कहलाता है quarter quarter, quarter, जो रोटी होती है, जब वो पूरी होती है, हम उसे कहते है, full, फिर जब हम उसे दो इस्सों में तोड़ते हैं, तो क्या होता है, वो half हो जाती है, और फिर जब हम half portion को लेकर, again उसे दो इस्सों में divide करते हैं, तो क्या बन जाता है, quarter, क्या बन जाता है? quarter say with me quarter full, half, quarter very good जनाब अब आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आ गिया होगा isn't it? अब आपने क्या करना है? ये discussion अपनी teacher के साथ भी करना है ठीके? आप teacher को रोटी की example दे के बहुत अच्छे तरीके से समझा सकते हैं ये activity आप करेंगे teacher के साथ very good भी बहुत प्यारे बच्चे हैं बहुत अच्छे से सारी बाते मानते हैं तो प्यारे बच्चों ये काम आप अपनी teacher के साथ जरूर कीजेगा और उनके साथ discuss भी कीजेगा उसके बाद आप क्या करेंगे इन तमाम पिक्टर्स में अच्छी सी beautiful सी coloring करेंगे और क्या करेंगे भई अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखेंगे have a nice day अल्ला हाफिज